ये कहानी एक ऐसे देश की है जिसको सपनों का देश भी कहा जाता है और साथ में इसी देश में दुनिया भर के लोग अपने सपनों को पूरा करने के लिए आते हैं। जी हाँ, आप सही समझें, मैं यहाँ पर अमेरिका की बात कर रहा हूँ। अमेरिका एक ऐसा देश है जिसमें अमेरिकन ड्रीम का नारा बहुत ही ज़्यादा फेमस है और ये अमेरिकन ड्रीम है खूब सारा रुपया और पैसा कमाना और एक लग्जरियस लाइफस्टाइल जीना। दुनिया भर के लोग अमेरिकन ड्रीम को जीने के लिए ही अमेरिका आते हैं। ज़्यादातर लोग यही सोचते हैं कि अमेरिका एक बहुत जगमगाता हुआ देश है जहाँ पर खुशियों के सिवा कुछ भी नहीं है, लेकिन सच्चाई वो नहीं है जो हम सोचते हैं। अमेरिका की एक dark साइड भी है। यहाँ पर बहुत सारे क्राइम्स डेली बेसिस पर होते हैं, किडनैपिंग, रेप्स, डकैती, मास शूटिंग और सीरियल किलिंग। मैंने यहाँ पे जितने भी क्राइम्स आपको बताए हैं वो क्राइम्स आपको पूरी दुनिया में देखने को मिलेंगे, लेकिन अमेरिका जैसे serial killers आपको दुनिया में कहीं भी देखने को नहीं मिलेंगे, क्योंकि जितने अजीब और गरीब शौक अमेरिका के serial killers रखते हैं वैसे शौक दुनिया के किसी भी देश के serial killers नहीं रखते हैं। आज मैं आपको जिस serial killer की कहानी सुनाने जा रहा हूँ उसके शौक बाकी सारे serial killers से हटके थे। ये serial killer अपने विक्टिम को सेक्सुअली अब्यूज करने से पहले उसका खून पीना पसंद करता था और इस serial killer का नाम था john brennan crutchley. जी हाँ, मैं सुनाऊंगा आपको john brennan crutchley की पूरी कहानी, लेकिन उससे पहले hello everyone, my name is Faiz and you are watching investigative creature. I hope आप सब अच्छे होंगे, खुश होंगे और अपनी ज़िंदगियों में बेहतर कर रहे होंगे। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अब बढ़ते हैं अपनी कहानी की ओर। हमारी कहानी के मेन हीरो यानी कि john brennan crutchley का जन्म 1 अक्टूबर 1946 को अमेरिका के वेस्ट वर्जीनिया में क्लार्क्सबर्ग शहर में हुआ था। जॉन का जन्म एक एलाइट क्लास फैमिली में हुआ था। john crutchley की फैमिली के पास रुपयों की कोई कमी नहीं थी, इनके पास अच्छा खासा रुपया था, मगर दौलत आपको फैसिलिटी ज़रूर दे सकती है, लेकिन दौलत से खुशियाँ भी मिलेंगी इसकी कोई गारंटी नहीं होती है। जॉन के फादर का नाम था विलियम बिल crutchley और जॉन की माँ का नाम था मिल्ड्रेड बर्नसाइड। जॉन के पैदा होने से पहले विलियम और मिल्ड्रेड की एक बेटी थी जिसका नाम डोना जून crutchley था और उसका जन्म 17 अगस्त 1931 में हुआ था। लेकिन जॉन के जन्म से ठीक एक साल पहले 2 फरवरी 1945 को उसकी मौत 14 साल की उम्र में हो गई थी। और डोना की मौत की वजह थी सर्कुलेटरी कोलैप्स, जिसमें बॉडी के टिश्यूज तक सफिशिएंट अमाउंट ऑफ ऑक्सीजन नहीं पहुंच पाती है। जॉन की बड़ी बहन डोना की मौत की वजह से मिल्ड्रेड बहुत ही ज़्यादा सदमे में चली गई थी और डोना की मौत से ठीक बाद जॉन का जन्म होता है। जब जॉन का जन्म हुआ तब मिल्ड्रेड ने सोचा था कि उनकी बेटी होगी, लेकिन इस बार उनको एक बेटा हुआ था और इस बात से मिल्ड्रेड बहुत ही ज़्यादा डिसअपॉइंटेड थी। मिल्ड्रेड ने सोचा था कि इस बार भी उनकी बेटी होगी और डोना उनके वॉम से दूसरी बार जन्म लेगी। वैसे भी बहुत सारे लोगों का यही सोचना होता है कि अगर अनफॉर्चुनेटली उनकी कोई औलाद मर जाती है तो वो ये सोचते हैं कि उनकी मर चुकी औलाद उनके आगे चलकर पैदा होने वाली औलाद के रूप में जन्म लेगी। हालांकि ये सब महज एक मिथ है, इसमें कोई भी सच्चाई नहीं है। लेकिन जब माँ बाप की उम्मीदों के अकॉर्डिंग बच्चे का जन्म नहीं होता है, I mean to से कि अगर बच्चे का सेक्स माँ बाप के सोचे गए सेक्स के अकॉर्डिंग नहीं होता है, तो कई दफ़ा उस बच्चे को अलग अलग तरह की प्रताड़ना का सामना करना पड़ता है। इसी तरह हमारी कहानी के हीरो john crutchley को अपनी माँ मिल्ड्रेड की प्रताड़ना का सामना करना पड़ा। जॉन की माँ मिल्ड्रेड उसको लड़की की तरह बनाकर रखा करती थी। जॉन के जन्म से लेकर 6 साल की उम्र तक मिल्ड्रेड ने उसको एक लड़की की तरह ट्रीट किया। मिल्ड्रेड जॉन को लड़कियों वाली ड्रेसेस पहनने के लिए फोर्स किया करती थी और उसका मेकअप बिल्कुल लड़कियों की तरह किया करते थे। और जब जॉन ये सब करने के लिए बिल्कुल मना कर दिया करता था तो मिल्ड्रेड जॉन को बुरी तरह से पीटा करती थी और वो उसका तब तक पीटा करती थी जब तक जॉन बेहोश नहीं हो जाया करता था और मिल्ड्रेड जॉन की उंगलियां आग में जलाया करते थे। john crutchley को बेहद ही कम उम्र में अपने पेरेंट्स के द्वारा सीवियर एब्यूज का सामना करना पड़ा था, जिसका असर सीधे जॉन की मेंटल कंडीशन पर हुआ था। जॉन अपने आप में ही गुमसुम सा रहने वाला बच्चा बन गया था। ना तो उसके स्कूल में कोई दोस्त है और ना ही घर पर। लेकिन जॉन एक बहुत ही टैलेंटेड बच्चा था। वो अपने घर के बेसमेंट में इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट से कुछ ना कुछ बनाता रहता था। उसकी इलेक्ट्रॉनिक्स में खास दिलचस्पी थी, जिस वजह से उसने अपने स्कूल टाइम में ही स्टीरियो सिस्टम्स और कॉम्प्लेक्स रेडियोस की रिपेयरिंग करके रुपए कमाने शुरू कर दिए थे। जॉन ने अपनी स्कूल की पढ़ाई पेंसिल्वेनिया के अपर सेंट क्लेयर हाई स्कूल से पूरी की थी। जॉन ने फिजिक्स में बीएससी की पढ़ाई ओहियो के डिफाइंस कॉलेज से साल 1970 में पूरी की थी। वहीं जॉन ने इंजीनियरिंग में मास्टर्स की पढ़ाई वॉशिंगटन डीसी की जॉर्ज वॉशिंगटन यूनिवर्सिटी से पूरी की थी। यानी कि हमारी कहानी का हीरो john crutchley काफ़ी ज़्यादा पढ़ा लिखा था। और जॉन ने पहली शादी साल 1969 में की थी, लेकिन उसकी ये शादी ज़्यादा टिक नहीं पाई और उसके बचपन के मेंटल ट्रॉमा उसके रिलेशनशिप पर हावी हो गए और अल्टीमेटली जॉन की बीवी ने उससे तलाक ले लिया। तलाक के बाद जॉन डेल्को इलेक्ट्रॉनिक्स में काम करने के लिए कोकोमो इंडियाना चला गया और इंडियाना जाने से पहले जॉन ओहियो में जनरल मोटर्स के लिए सिक्योरिटी सिस्टम इंस्टॉल करने का काम करता था। तलाक के बाद जॉन ने जनरल मोटर्स से डेल्को इलेक्ट्रॉनिक्स की कोकोमो ब्रांच में ट्रांसफर के लिए अप्लाई किया और उसको डेल्को इलेक्ट्रॉनिक्स की कोकोमो ब्रांच में ट्रांसफर मिल गया। डेल्को इलेक्ट्रॉनिक्स की कोकोमो ब्रांच में सिस्टम्स के डिज़ाइन बनाए जाते थे और फिर उन डिज़ाइंस को बनाकर असेंबल किया जाता था। जॉन ने डेल्को इलेक्ट्रॉनिक्स के कोकोमो ब्रांच में कई साल तक काम किया, मगर जॉन का अट्रैक्शन गैजेट्स के प्रति इतना ज़्यादा था कि वो अपनी कंपनी में से ही इलेक्ट्रॉनिक मटेरियल चुराने लगा और जॉन उन इलेक्ट्रॉनिक मटेरियल से अपने घर पर गैजेट्स बनाने लगा। कुछ सालों तक तो ऐसे ही चलता रहा, लेकिन जब प्लांट के मैनेजर ने इन्वेंट्री स्टॉक से एक्चुअल स्टॉक का कंपैरिजन किया तब उसको पता चला कि कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग यूनिट से बहुत सारा सामान गायब हो रहा है। जब कंपनी ने इंटरनल इन्वेस्टिगेशन करी तो पता चला कि ये महान काम हमारे जॉन जनाब कर रहे हैं। इसके बाद कंपनी ने जॉन को फायर कर दिया और जॉन कोकोमो इंडियाना से सीधे वर्जीनिया के फेयरफैक्स काउंटी में शिफ्ट हो गया और शिफ्टिंग के तुरंत बाद जॉन ने दोबारा शादी कर ली। अपना घर चलाने के लिए जॉन ने वॉशिंगटन डीसी की बहुत सारी हाईटेक फर्म्स में काम किया, इंक्लूडिंग TRW, ICA और लॉजिक एंड प्रोसेस सिस्टम्स। साल 1983 में जॉन फ्लोरिडा में शिफ्ट हो गया और पाल्म बे की एक कंपनी हैरिस कॉर्पोरेशन में काम करने लगा। यह तो रहा हमारी कहानी के हीरो john crutchley का अब तक का इतिहास, लेकिन कहानी में ट्विस्ट आना शुरू होता है 22 नवंबर साल 1985 में, जब एक बाइक वाले को फ्लोरिडा के मालाबार में एक लड़की बिना कपड़ों के रोड के साइड में रेंगती हुई दिखाई दी। उस बाइक वाले के आने से पहले वहां से बहुत सारे ट्रक्स गुजर चुके थे, लेकिन किसी ने भी उस लड़की पर ध्यान ही नहीं दिया था। जब उस बाइक वाले ने नजदीक जाकर उस लड़की को देखा तो उसने पाया कि उस लड़की के दोनों हाथ हथकड़ियों से बंधे हुए हैं, वहीं उसके दोनों पैर भी हथकड़ियों से जकड़े हुए हैं, जिस वजह से वो लड़की अपने दोनों पैरों पर ठीक से चल नहीं पा रही है और जिसकी वजह से उसको किसी सांप की तरह रेंगते हुए चलना पड़ रहा है। जब उस लड़की ने बाइक वाले को देखा तो उसने कहा कि वो बाइक वाला उस लड़की को सामने वाले घर में लेकर ना जाए। तो उस बाइक वाले ने कहा कि मैंने कौन सा घर? तो उस लड़की ने इशारा करके कहा कि वो वाला घर। उस बाइक वाले ने लड़की के द्वारा बताए गए घर की लोकेशन नोट कर ली और उसने पुलिस और एम्बुलेंस को कॉल करके बुला लिया। जैसे ही वहां पर पुलिस और एम्बुलेंस आई तो वो लोग उस लड़की की हालत देखकर बहुत चक्के रह गए, क्योंकि अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में कोई भी किसी नंगी लड़की को इस तरह से रोड पर देखने की उम्मीद नहीं करता है। पुलिस वालों ने जल्दी से उस लड़की को एम्बुलेंस में बैठाया और वो लोग उसको हॉस्पिटल में लेके गए। हॉस्पिटल में पता चला कि उस लड़की की बॉडी में से 40 से 45% ब्लड गायब है और उसके गले पर रस्सी से बांधने के निशान भी हैं। जब पुलिस ने उससे पूछा कि तुम्हारी ये हालत कैसे हुई और किसने तुम्हारे साथ ये सब कुछ किया है, तो उस लड़की ने बताया कि उसका नाम लॉरा मर्फी है और वो महज 19 साल की है। लॉरा ने बताया कि वो 21 नवंबर के दिन राह चलते लोगों से लिफ्ट मांगते हुए अपनी घर की तरफ जा रही थी। तभी रास्ते में उसको एक आदमी ने लिफ्ट देने की ऑफर करी, क्योंकि उस आदमी को भी उसी तरफ जाना था जहाँ लॉरा को जाना था और वो लोकेशन थी फ्लोरिडा के मेलबर्न की। फिर उस आदमी ने रास्ते में अपनी कार रोकी और वो कहने लगा कि उसकी नोटबुक घर पर ही रह गई है और वो नोटबुक उसके काम के लिए बेहद ही ज़रूरी है। फिर वो अपनी कार लेकर अपने घर के ड्राइवर में पहुंचा और उसने लॉरा को अपने घर के अंदर आने के लिए इन्वाइट किया, लेकिन लॉरा ने अंदर आने के लिए साफ मना कर दिया। तभी उस आदमी ने लॉरा की गर्दन के चारों ओर पीछे से एक रस्सी बांध दी और उस रस्सी को कसकर उसने लॉरा को बेहोश कर दिया और फिर वो आदमी लॉरा को खींचकर अपने घर के अंदर ले गया। उसके बाद उस आदमी ने लॉरा के सारे कपड़े उतार दिए और उसको किचन के काउंटर से बांध दिया। जब लॉरा होश में आई तो उसने पाया कि वो किचन के काउंटर टॉप से बंधी हुई है और उसके हाथ और पैर हथकड़ियों से बंधे हुए हैं। उसने देखा कि उसके सामने की तरफ एक कैमरा सेट किया हुआ है और उस कैमरे के साथ में कुछ लाइट्स भी रखी हुई हैं। लॉरा ये सीन देखकर समझ गई कि एक तो बिना कपड़ों के इस तरह से बंधी हुई है और ऊपर से उसके सामने कैमरे और लाइट का सेटअप लगा हुआ है, जिसका साफ मतलब है कि उसका रेप होने वाला है और रेप करने वाला शख्स पूरे इवेंट को बाद में देखकर एंजॉय करने के लिए रिकॉर्ड भी करने वाला है। इसके बाद उस आदमी ने लॉरा का बड़ी बेरहमी के साथ रेप किया और रेप करने के बाद उस आदमी ने लॉरा के साथ एक बड़ी अजीब हरकत करी। उस आदमी ने लॉरा के दोनों हाथों की कलाइयों में सुइयां घुसा दी और उन सुइयों से एक पाइप अटैच कर दिया और वो पाइप लॉरा की कलाइयों से होता हुआ सीधे जमीन पर रखा हुए एक बर्तन में आ रहा था। वो सुइयां जैसे ही लॉरा की कलाइयों में घुसी वैसे ही लॉरा की कलाइयों में से खून निकलने लगा और वो खून उस पाइप के सहारे बहता हुआ जमीन पर रखे उस बर्तन में इकट्ठा होने लगा। फिर उस बर्तन में जब थोड़ा ब्लड इकट्ठा हो गया तब वो आदमी उस बर्तन को अपने मुंह से लगाकर वो ब्लड पीने लगा और खून पीते हुए उस आदमी ने लॉरा से कहा कि वो एक वैम्पायर है। फिर वो आदमी लॉरा को अपनी गोद में उठाकर बाथरूम में ले गया और वहां पर उसको एक बाथ टब के अंदर लेटा दिया। और कुछ वक्त के बाद वो आदमी दोबारा वापस आया और उसने फिर से वही सब लॉरा के साथ किया, मतलब दोबारा रेप एंड ब्लड ड्रिंकिंग। 22 नवंबर की सुबह उस आदमी ने तीसरी बार लॉरा का रेप किया और उसका खून पिया। फिर वो लॉरा को बाथरूम में छोड़कर ये कहता हुआ चला गया कि वो दोबारा लौट कर आएगा और फिर वही सब लॉरा के साथ रिपीट करेगा, और अगर लॉरा ने वहां से भागने की कोशिश करी तो बाहर जो उसका भाई बैठा है वो उसको पकड़कर मार देगा। ये कहने के बाद वो आदमी वहां से चला गया। उस आदमी के जाने के बाद लॉरा किसी तरह हिम्मत जुटाकर खड़ी हुई और अपने बंधे हाथों से उसने बाथरूम की खिड़की खोली। वो तो शुक्र था कि उस खिड़की में कोई ग्रिल नहीं थी। उस खिड़की से खिसकते हुए किसी तरह लॉरा उस आदमी के घर से बाहर निकले और रेंगते हुए सड़क पर पहुंच गई। फिर उसी रोड पर लॉरा को बाइक वाला आदमी मिला था जिसने उसकी मदद करी थी। हॉस्पिटल के हेमाटोलॉजिस्ट ने कहा कि अगर लॉरा इसी तरह 12 घंटे और रहती तो उसकी मौत होनी पक्की थी। पुलिस ने जब लॉरा से कल्प्रिट के खिलाफ रिपोर्ट लिखवाने के लिए कहा तो लॉरा शुरुआत में इतना ज़्यादा डरी हुई थी कि उसने रिपोर्ट लिखवाने के लिए साफ मना कर दिया था, लेकिन रेप काउंसलर के समझाने के बाद वो रिपोर्ट लिखवाने के लिए राजी हो गई। पुलिस को जब उस बाइक वाले ने घर की लोकेशन दिखाई तो पुलिस सर्च वारंट लेके उस घर में घुसे और पुलिस को पता चला कि ये घर john crutchley नाम के आदमी का है जो अपनी बीवी और एक बेटी के साथ यहाँ पर रहता है। पुलिस ने अंदर जाकर देखा कि उसकी बीवी और बेटी thanks giving मनाने के लिए अपने रिश्तेदारों के यहाँ मैरीलैंड गई हुई है। पुलिस को john crutchley के घर से एक कैमरा मिला जिसमें से वीडियो टेप को पार्शियली इरेज कर दिया गया था। लॉरा के अकॉर्डिंग उसी टेप में उसकी रेप एंड ब्लड ड्रिंकिंग की वीडियो शूट की गई थी। पुलिस को सबसे पहले सर्च के दौरान क्रेडिट कार्ड्स का एक मोटा सा बंडल मिला और कई सारी औरतों के नेकलेसेस मिले। वहीं जब पुलिस ने जॉन का क्लोसेट चेक किया तो उसमें कई सारे अलग अलग लड़कियों के बालों के स्टैंड्स के बंडल मिले, लेकिन पहली सर्च में मिले इन सबूतों को पुलिस ने जब्त नहीं किया था। दूसरी सर्च के दौरान पुलिस को 72 इंडेक्स कार्ड्स मिले जिन पर जॉन ने बहुत सारी औरतों के नाम लिख रखे थे और साथ में उन कार्ड्स पर हर एक औरत के नाम के साथ उसने उन औरतों की खास सेक्सुअल परफॉर्मेंस को भी लिख रखा था। पुलिस इन्वेस्टिगेशन में पता चला कि इंडेक्स कार्ड्स पर जिन औरतों के नाम लिखे हुए थे उनमें से ज़्यादातर औरतें जॉन की सेक्सुअल पार्टनर्स रही थीं। जब उन औरतों से कांटेक्ट किया गया तो पता चला कि जॉन के और उनके बीच सेक्सुअल कॉन्टैक्ट कॉन्सेंसुअल थे, यानी कि रिलेशंस आपसी सहमति से बनाए गए थे। उन औरतों ने जॉन के बारे में एक और बात बताई कि उसको किंकी सेक्स फॉर्म बहुत ही ज़्यादा पसंद है। असल में किंकी उस सेक्स फॉर्म को बोला जाता है जिसमें इंसान अपनी फैंटेसीज के अकॉर्डिंग सेक्सुअल एक्ट्स को अंजाम देता है। लेकिन उन औरतों का कहना था कि वो रिलेशंस बनाते वक्त किंकी सेक्स फॉर्म के लिमिट्स को क्रॉस कर दिया करता था और जिस वजह से उन औरतों को बहुत ही ज़्यादा फिजिकल ट्रॉमा सहना पड़ता था। जॉन की वाइफ ने पुलिस से कहा कि जॉन की ऐसी सेक्सुअल फैंटेसीज को पूरा करने में वो भी उसका साथ दिया करती थी और उसने लॉरा के रेप एंड टॉर्चर पर कमेंट करते हुए कहा कि जॉन ने लॉरा के साथ जेंटल रेप किया है जिसमें उसने लॉरा के साथ किसी भी तरह की मारपीट को परफॉर्म नहीं किया है। जब पुलिस अथॉरिटीज ने जॉन का ऑफिस चेक किया तो वहां से उनको बहुत सारी सेक्सुअल एक्सप्लिसिट फोटोज मिली जिसमें अनआइडेंटिफाइड औरतों के हाथ पैर बांधे गए थे और उनके मुंह में एक बॉल जैसी चीज को डालकर उनके सर के पीछे बांध दिया गया था और उन फोटोज में जॉन उन औरतों को गला दबाता हुआ दिखाई दे रहा है। पुलिस को जॉन और उसकी वाइफ के कुछ सेक्स टेप्स भी बरामद हुए थे और दर्जन भर से ज्यादा पब्लिक में खींची गई औरतों की तस्वीरें भी बरामद हुई थी। जून 1986 में john crutchley पर चार्जेस तय किए गए। प्रोसिक्यूशन ने जॉन पर किडनैपिंग और रेप के चार्जेस लगाए, लेकिन उसके ऊपर से ग्रेवियस बॉडीली हार्म के चार्जेस ड्रॉप कर दिए गए, क्योंकि जॉन का कहना था कि उसने असल में लॉरा का खून नहीं पिया था, क्योंकि उसका खून कोगुलेटेड हो गया था, यानी कि जम गया था। और उसने अपनी इस खून पीने वाली आदत को डिफाइन करते हुए बड़े ही मजे की बात कोर्ट में बताई। उसने बताया कि 70 के दशक में उसको खून पीना एक नर्स ने सिखाया था और ये सब उस नर्स ने उसको एक सेक्सुअल एक्ट के दौरान सिखाया था, यानी कि जो खून पीना था वो उसी सेक्सुअल एक्ट का एक पार्ट था। जॉन की बीवी ने पब्लिकली उसका कभी स्टैंड नहीं लिया, लेकिन मीडिया को दिए अपने बयान में उसने कहा कि माना कि उसका हस्बैंड थोड़ा सा ठरकी है, लेकिन वो इस केस में बिल्कुल बेगुनाह है। लेकिन कोर्ट ने जॉन को महज 25 सालों की सजा सुनाई और फिर 25 सालों की सजा पूरी करने के बाद वो अगले 50 सालों तक पैरोल पर बाहर रह सकता था। FBI profiler Robert Ressler ने जॉन पर और भी कई सारी औरतों के कत्ल के आरोप लगाए, लेकिन जॉन को किसी भी कत्ल से डायरेक्टली लिंक नहीं किया जा सका। Catherine Mary Leon, Sheila Mary Leon, Deborah Rita, Kathleen Lynn Beatty, Patty Lou Wolanski, Nancy K Brown, Cheryl Ann Winster, Diana Lee Casey, Kimberly Ann, Lynn K DeSantis, Pamela Ann Kimbrough, Carol Ann Molnar और भी कई सारी अनजान औरतों के मर्डर और डिसअपीयरेंस के केसेस से जॉन को जोड़ा गया, बट उस पर इसमें से किसी भी लड़की या औरत के रेप, किडनैपिंग और मर्डर का आरोप प्रूव नहीं हो पाया। जॉन को अच्छे व्यवहार के लिए 8 अगस्त 1996 को पैरोल पर रिहा कर दिया गया, लेकिन बाहर आते ही उसने सस्ते नशे करने शुरू कर दिए और 3 स्ट्राइक्स लॉ के अंडर ये उसका तीसरा अपराध था, जिसके लिए उसको पूरे 25 सालों तक अब जेल में ही रहना था। मगर मार्च 2002 के दिन जॉन अपने ही सेल में मरा हुआ पाया गया। उसका चेहरा एक पॉलीथीन से ढका हुआ था। जब जॉन की मौत की जांच हुई तो पता चला कि हमारी कहानी के हीरो john crutchley ने खुद से अपने चेहरे पर वो पन्नी पहनी थी और वो ऑटो एरोटिक एस्फिसिएशन ट्राई कर रहा था। ऑटो एरोटिक एस्फिसिएशन एक टेक्निक होती है जिसमें दम घुटने के दौरान इंसान सेक्सुअल प्लेजर महसूस करता है। मतलब बड़ा ही हफ्सी लौंडा था ये john crutchley. अपनी हवस को पूरा करने के लिए इसने अल्टीमेटली अपनी ही जान ले ली। वेल, I hope आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। इसी के साथ आज का ये केस यहीं पर खत्म होता है। अब आपसे मुलाकात होती है किसी नए केस के साथ। तब तक के लिए बी हैप्पी, बी विजिलेंट।